जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अंकित भारद्वाज और आप देख रहे हैं पब्लिक रोल पॉइंट्स। अभी हम फिलहाल पहलेजा घाट ओपी थाना के पास खड़े हैं। ये वही थाना है जिसमें छितरचक छितरचक गांव आता है, जहां पर इन पत्रकारों का फ़ोन छीन लिया गया, माइक छीन लिया गया, इनका ट्राइपॉड छीन लिया गया।
छितर।
वही माइक इन पत्रकारों का जो कि हथियार भी होता है और जिसके कारण ये जाने भी जाते हैं, इनसे इनका पूरा हथियार छीन लिया गया है। और यहाँ पर जब पुलिस प्रशासन के पास आते हैं, जब इस थाना में आए हैं, तो पिछले इनको इनके बारे में बता दूं कि 20 तारीख को इनके साथ घटना हुई है। आ, इनके साथ इनका फ़ोन छीन लिया गया था और जब 22 तारीख को इन्होंने थाना में FIR दर्ज किया, उसके बाद आज एक तारीख आ गया, लेकिन कार्रवाई के नाम पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। बस इनको आश्वासन पे आश्वासन दिया जा रहा है कि कल आपका, कल तक रुक जाइए, परसों तक रुक जाइए। आज 10 दिन हो गए हैं लेकिन इन पर कोई एक्शन नहीं लिया गया है। अभी देखिए हमारे साथ आए हैं पत्रकार जो कि कुछ दिन से चना बेच करके प्रोटेस्ट किया और आज पूरे आ, सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं कि इनका पत्रकार का मोबाइल छीन लिया गया था और लेकिन इस पर फिर भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। अच्छा, अभी अपने थाना से बातचीत क्या क्या बोला गया?
हाँ, बातचीत की है और आपने सुना, आप भी थे वहाँ पे, तो हम आपको बता भी देते हैं लोगों के लिए कि किस तरह से हमें कहा गया कि अभी और कुछ टाइम लगेगा, सर बिजी हैं और मेला चल रहा है। मेला यहाँ पे आजकल कोई भी जवाब आप खोजिएगा नहीं थाना से आके, तो यहाँ पे मेला चल रहा है।
अच्छा, मेला।
मतलब कि जितना दिन मेला चलेगा ना यहाँ पे कुछ होगा आसपास के एरिया में, कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो हम लोगों से कहेंगे आसपास की जो अभी भीड़ भी है यहाँ पे कि आप लोग बारह दिन कुछ मत कीजिए, कहीं मत जाइए, घर में ताला लगा लीजिए, काहे कि मेला चल रहा है। कोई भी किसी को मार जाएगा, कोई किसी का फ़ोन छीन जाएगा, कोई किसी को हाथ लगा जाएगा, ये कोई कार्रवाई नहीं होगा, काहे कि मेला चल रहा है।
इनका सीधा सीधा कहना है कि इनको आ, मतलब रीज़न में क्या दिया जा रहा है, किस कारण से कार्रवाई नहीं की नहीं की जा रही है, इसका रीज़न बस इतना है कि अभी मेला चल रहा है।
एक एक मेला चल रहा है और दूसरा कि वो छीतर जग वहाँ पे मतलब नाव से जाने का रास्ता नहीं है। तो भैया ऐसा जगह है कि क्राइम करते जाएगा, क्रिमिनल निकल जाए। अगर नेता का एक बात होता, अगर एक नेता की गाड़ी यहाँ पे आज भी आ जाए तो पुलिस स्कॉट आप नहीं देंगे? दे देंगे ना।
दुर्भाग्य है कि Bihar में इस तरह की घटना होती है और कार्रवाई के नाम पर नो एक्शन जीरो एक्शन किया जाता है। दुर्भाग्य है यहाँ की जनता की, जब पत्रकार के बात को इतना सीरियसली नहीं लिया जा रहा है तो आम जनता किस तरह से वो इससे स्ट्रगल करती होगी, किस तरह से इसका इस पर खड़े होते
देखिए एक चीज़ एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि जैसे हम लोग को उम्मीद था, पिछले दस दिन से हम लोग उम्मीद लगाए बैठे थे, हम लोग को डेट पे डेट दिया जा रहा था कि आज होगा कल होगा, IT cell को डाले हैं, इसको डाले हैं नंबर, मतलब बहुत तरह की बात हुई। लेकिन अब शायद हम लोग का जो है भरोसा उठ रहा है कि जब एक पत्रकार का पत्रकार को जल्दी अगर इंसाफ नहीं मिले तो लोग वहीं पत्रकार पे सवाल खड़ा करता है कि जब एक पत्रकार को ए, पत्रकार की कार्रवाई इतना जल्दी नहीं हो तो आम लोगों की क्या सुनवाई होगा। तो ये सब पत्रकार पे भी सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है।
हैं। देखिएगा सरकार, Bihar सरकार से मैं बस इतना बोलूँगा कि देखिए आज हम थाना पर आए हुए हैं, जहां पर लोग इंसाफ के लिए, जहां पर एक्शन के लिए लोग आते हैं, और आज उसी थाना में आपको रीज़न दिया जा रहा है कि अभी मेला चल रहा है, इस कारण से कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। और अभी हम फिलहाल इसी थाना में देख सकते हैं, यहाँ पर दिखाइएगा, अभी हम पहलेजा घाट ओपी थाना के पास खड़े हैं और इस, इस तरह से नाउम्मीद होकर ये कि यहाँ से जा रहे हैं कि एक पत्रकार है जिसको इंसाफ नहीं मिल सकता है।
और एक बात और भी अंकित जी ऐड करेंगे कि कुछ पत्रकार साथी हमें फ़ोन करके कह रहे थे कि आप लोग पत्रकारिता का नाम डुबा रहे हैं, चना बेच के विरोध कर रहे हैं ना, तो नाम डुबा रहे हैं, आपको और दूसरा कुछ करना चाहिए था। हमें क्या करना चाहिए? क्या आपको यहाँ आके लगा कि उम्मीद है, आपको ऐसा अंदाज़ा लगा कि हमारा फ़ोन माइक मिल जाएगा या उस व्यक्ति पे कार्रवाई हो जाएगी, वो एक स्कूल टीचर है, रोज स्कूल जा रहा है बिंदास, हो जाएगा?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है। आज जो लोग इनसे बोल रहे हैं कि आप पत्रकार का नाम डुबो रहे हैं, कहीं ना कहीं चना बेच करके पत्रकार का नाम नीचे कर रहे हैं, तो मैं आपसे ही अनुरोध करूंगा कि आप अपने तरीका से एक्शन दिलवाइए और कहीं ना कहीं इनको इंसाफ दिलवाइए, क्योंकि यहाँ पर आप आइएगा तो आपको बहाना पता है, बस एक ही बहाना दिया जाएगा और आपको चुप कर दिया जाएगा कि अभी मेला है, रक्षाबंधन तक मेला चलेगा, उसके बाद कुछ किया जा सकता है।
मेला है।
रक्षाबंधन तक कोई आपका
और सोचिए हमारे प्राइवेसी फ़ोन में, हम लोग दोनों साथी का फ़ोन है, उसमें फ़ोन में कितने सारे प्राइवेसी डॉक्यूमेंट होते हैं। एक पत्रकार, कोई भी घर का आदमी बैठा हुआ, कोई भी दुनिया का कोई आदमी समझ जाएगा। बहुत सारे हमारे पत्रकारिता से जुड़ी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है, कई लोग चीज़ पे काम कर रहे होते हैं, हमारे प्राइवेट फाइल होते हैं या कई चीज़।
अब तो अब तो अब अब तो पुलिस, यहाँ की पुलिस जो है, पहले जाओ ओपी का पुलिस जो है वो भी एस एच ओ हो गया, एस आई हो गया, फ़ोन भी उठाना बंद कर दिया है।
हाँ हाँ, फ़ोन भी नहीं उठाते हम लोग का।
बिजी है, मेला है,
आज दो मेला है,
मेला है, मेला है,
मेला है।
मेला है इसलिए बिजी है, फ़ोन नहीं
आ,
बस एक सिनोनिम में मेला है यहाँ पे, कुछ भी हो जाए मेला है।
उठाते।
बाकी पत्रकार लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और इस नाउम्मीद पत्रकार जिसको उम्मीद नहीं है रही प्रशासन से, उसके साथ मैं चाहूँगा इस अभी विदाई लेने का। और देखते रहिए हमारे चैनल को इस तरह की और भी बुरी बुरी खबरों को जहाँ पे कोई एक्शन नहीं लिया जाता है। और तब तक के लिए जय हिंद।